नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Engineering Jobs में। आज के हमारे वीडियो में हम डिस्कस करेंगे NBCC India Limited के द्वारा बहुत ही अच्छी वैकेंसी निकली है इलेक्ट्रिकल एंड सिविल इंजीनियरिंग के लिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी आपकी 100 और साथ में आपका जो मंथली सैलरी पैकेज है वो भी आपको बहुत ही बढ़िया मिल रहा है। तो आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे इस रिक्रूटमेंट की सारी डिटेल जो आपको बहुत ही यूजफुल होने वाली है। तो वीडियो को एंड तक देखिए, वीडियो को स्किप बिल्कुल मत कीजिए। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी को मेरा परिचय देना चाहूंगा। मेरा नाम है जय गोहिल। यदि आप हमसे सोशल मीडिया पर जुड़ना चाहते हैं तो इन आईडीज पर आप फॉलो कर सकते हैं। साथ में किसी भी क्वेश्चन या डाउट को पूछने के लिए मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज भी कर सकते हैं। तो without wasting of time let's get started. अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। यहां पर आप देख सकते हैं दोस्तों, NBCC India Limited के द्वारा ये जो रिक्रूटमेंट है वो पब्लिश की गई है। एडवर्टाइज नंबर है zero four slash two thousand twenty. ग्यारह नवंबर 2020 को एनबीसीसी के द्वारा एक नोटिफिकेशन जारी की गई। उसके अंदर क्लियरली मेंशन है सिविल इंजीनियरिंग और इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के जो भी कैंडिडेट हैं वो इस रिक्रूटमेंट में पार्ट ले सकते हैं। एनबीसीसी एक नवरत्न कंपनी है, सेंट्रल पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज है जो ministry of housing and urban affairs के अंदर काम करती है। तो ये सारी चीजें आपको पता होनी चाहिए। साथ में एक और बात आपको नोट करनी है कि ये जो रिक्रूटमेंट है वो कंप्लीटली कॉन्ट्रैक्ट बेस पर है, कंप्लीटली कॉन्ट्रैक्ट बेस पर है। और जो आपका कॉन्ट्रैक्ट होगा वो होगा आपका दो साल का। दो साल के कॉन्ट्रैक्ट के अंदर आपको रिक्रूट किया जाएगा। आगे बढ़ते और बात करते हैं किस किस डिसिप्लिन में कितनी नंबर ऑफ वैकेंसी है और क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन या फिर एक्सपीरियंस होना चाहिए। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं सिविल इंजीनियरिंग। तो सिविल इंजीनियरिंग के लिए आपकी जो टोटल नंबर ऑफ पोस्ट है वो है अस्सी, अस्सी नंबर ऑफ पोस्ट है दोस्तों। साथ में आपका जो एज लिमिट है वो है thirty five years, thirty five years और उससे जो कम वाले एज वाले जो कैंडिडेट है वो इस रिक्रूटमेंट में पार्ट ले सकते हैं। उसके बाद एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपका बी बीटेक होना चाहिए in civil engineering with sixty percentage aggregate in marks. तो आपका जो ग्रेजुएशन है वो आपने सिक्सटी परसेंटेज और उससे ज़्यादा किया है तो आप इस रिक्रूटमेंट में पार्ट ले सकते हैं। साथ में आपका जो एक्सपीरियंस है वो दो साल का होना चाहिए इन रियल एस्टेट फील्ड या फिर कंस्ट्रक्शन और एग्जीक्यूशन ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर वर्क। तो उसके अंदर आपका दो साल का मिनिमम एक्सपीरियंस होना चाहिए। और आपका जो सैलरी पैकेज होने वाला है इस रिक्रूटमेंट के लिए वो होगा फोर्टी टू थाउजेंड के अराउंड। फोर्टी टू थाउजेंड के अराउंड आपकी सैलरी पैकेज होगी। मंथली बात कराओ दोस्तों, ये सारी चीज़ें आप नोट कर सकते हैं। अब बात करते हैं इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के लिए। तो टोटल नंबर ऑफ पोस्ट दोस्तों यहाँ पर है हंड्रेड, अस्सी उसमें से है सिविल इंजीनियरिंग के लिए। तो इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की टोटल नंबर ऑफ पोस्ट हो जाएगी ट्वेंटी।
तो 20 नंबर ऑफ पोस्ट है इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के लिए। यहाँ पर जो एज लिमिट है 35 ईयर से बी बीटेक वाले वो अप्लाई कर सकते हैं। बी बीटेक किया होना चाहिए इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के, और साथ में आपने जो ग्रेजुएशन है वो आपका 60% और उससे ज़्यादा होना चाहिए। एक और बात नोट कर लीजिए कि जो S C S T category के जो लोग हैं वो 55% से ज़्यादा हो गए तो वो भी इस रिक्रूटमेंट में एलिजिबल है। और साथ में आपका जो एक्सपीरियंस है वो होना चाहिए आपका इलेक्ट्रिकल फील्ड के अंदर, राइट। जो भी इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के जो भी प्रोजेक्ट हैं उसके अंदर आपका 2 साल का मिनिमम एक्सपीरियंस होना चाहिए। यहाँ पर बात करें पे स्केल की तो वो भी आपका सेम ही होगा, सिविल इंजीनियरिंग के लिए मुताबिक ही होगा। 45,000 के अराउंड आपको मंथली पे किया जाएगा। अब जॉब लोकेशन की अगर बात करें तो आपका जो जॉब लोकेशन होगा दिल्ली एनसीआर होगा या फिर उड़ीसा झारखंड, तो यहाँ पे कहीं पे भी इंडिया के इस जगह पे आपको पोस्टिंग मिल सकती है। आगे बात करते हैं पे एंड अदर बेनिफिट के बारे में। तो जैसे कि मैंने बताया कि 42,000 के अराउंड आपका मंथली पेमेंट होगा, राइट। उसमें आपको 6,000 आपको पीएलआई या फिर मेडिकल रियम्बर्स के तौर पे आपको दिया जाएगा। आपको सालाना 8 कैजुअल लीव्स और 20 अर्न लीव आपको मिलेगी एक ईयर में। और साथ में जो भी आपका जो गवर्नमेंट के रूल्स के हिसाब से जो भी आपका जो हॉलीडे या फिर फेस्टिवल्स हॉलीडेज है वो भी आपको साथ में मिल जाएगा। तो आपका जो सालाना इनकम की बात करें तो 64 लाख पर एनम आपका अप्रोक्सीमेट आपकी इनकम हो जाएगी। तो बहुत ही बढ़िया अपॉर्चुनिटीज है सिविल इंजीनियरिंग और इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के लिए। अब बात करते हैं प्रोसीजर ऑफ अप्लाइंग, कैसे आप अप्लाई करेंगे। तो आप देख सकते हैं कि जो NBCC India Limited की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो मैं उसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो वहां से आप अप्लाई कर सकते हैं। वहां पे आपको 15 डेज के अंदर, यहाँ पर क्लियरली मेंशन है 15 डेज के अंदर, यहाँ पर 11 नवंबर को ये रिक्रूटमेंट पब्लिश की गई है, तो 11 नवंबर से लेके 15 डेज तक आप इस रिक्रूटमेंट में अप्लाई कर सकते हैं। और जो भी आपकी जो फोटोग्राफ सिग्नेचर है वो आपका 100 के बी या फिर 50 के बी से के बी से लेस होना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें आप नोटिफिकेशन में डिटेल पढ़ सकते हैं। और आगे बात करते हैं हमारे नेक्स्ट पेमेंट एप्लीकेशन फीस के बारे में। तो जो भी लोग ओपन कैटेगरी या फिर S C B C O B C category में आ रहे हैं वो उसके लिए 500 रुपीज़ आपको पे करने पड़ेंगे। साथ में जो भी S C S T P W D department के जो कैंडिडेट है उसके लिए कोई भी यहाँ पर फीस डिक्लेयर की नहीं है, राइट। तो इसीलिए कह सकते हैं कि फाइव, फा-, पाँच सौ रुपये आपको फी पेमेंट करना होगा अगर आप इस रिक्रूटमेंट में पार्ट लेना चाहते हैं तो। आगे बढ़ते हुए बात करते हैं submission of hard copies online application form. तो सबसे पहले तो आपको जो NBCC की इंडिया लिमिटेड की ऑफिशियल साइट है उसके ऊपर से आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन करनी है। उसके बाद आपको उस एप्लीकेशन की प्रिंट आउट निकालनी है और साथ में सारे के सारे जो आपके जो सर्टिफिकेशन है उसको अटैच करके यहाँ पर जो एड्रेस लिखा हुआ है उस एड्रेस को आपको पोस्ट या फिर रजिस्टर आईडी के ऊपर आपको पोस्ट करना होगा।
विद इन 15 डेज। ये आपको बात याद रखनी है, विद इन 15 डेज के अंदर आपको अप्लाई भी करना है और साथ में इसको पोस्ट भी करना है। तो पोस्ट के लिए आपको यहाँ पर जो डिटेल एड्रेस है एनबीसीसी का, दिल्ली का जो एड्रेस है वो आपको दिया है, वहाँ पर आपको 15 डेज के अंदर आपको पोस्ट करना है। कौन से कौन से डॉक्यूमेंट साथ में आपको अटैच करने हैं उसकी बात करें तो self attested matriculation secondary certification proof of date of birth. तो आपका जो डेट ऑफ बर्थ है उसके साथ जो मेट्रिकुलेशन का सर्टिफिकेशन है वो आपको अटैच करना है। साथ में आपको फोटोकॉपीज अटैच करनी है जो भी आपके नेसेसरी मार्क्स की मार्कशीट है उसके अंदर आपकी टेंथ या फिर ट्वेल्थ और B B Tech M E M tech के जो भी जो आपने ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन किया हुआ है उसका जो मार्क्स है उसका सर्टिफिकेट आपको साथ में अटैच करना है। और साथ में आपका जो शेड्यूल कास्ट या फिर एस सी एस टी का जो भी कैटेगरी का जो सर्टिफिकेट है उसको भी आपको साथ में अटैच करना है। और एक आइडेंटिटी प्रूफ भी आपको अटैच करना है, वो आपका Aadhaar card, PAN card, voter ID card कोई भी आप यूज कर सकते हैं, राइट। तो साथ में आपको एक पासपोर्ट साइज फोटो भी, कलर फोटो होनी चाहिए दोस्तों। तो ये सारी चीज़ें आपको अटैच करनी है। उसके बाद जो दिया हुआ जो एड्रेस है उसके अंदर पोस्ट करना है विद इन 15 डेज, राइट। अब सिलेक्शन प्रोसीजर की बात करते हैं तो दोस्तों यहाँ पर क्लियरली मेंशन है कि कोई भी तरह से यहाँ पर फिक्स प्रोसीजर नहीं है सिलेक्शन के लिए। यहाँ पर जितना रिस्पॉन्स मिलेगा उस हिसाब से एनबीसीसी डिसाइड करेगी कि इंटरव्यू लेना है या फिर ग्रुप डिस्कशन करवाना है या फिर रिटन टेस्ट करवानी है। तो दोस्तों जिस तरह से एप्लीकेशन फॉर्म आएगी उस तरह से एनबीसीसी डिसाइड करेगी। उसकी जो नोटिफिकेशन है वो आपको एनबीसीसी की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहां पर ही आपको मिल जाएगी। तो आपको निरंतर आपको एनबीसीसी की जो वेबसाइट है उसको देखते रहना होगा और साथ में उसको भी यहाँ पे डिटेल जो भी डिस्क्रिप्शन है इस सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में वो आपको बता दे जाएंगे। बात करते हैं लास्ट में दोस्तों कि यहाँ पर जो भी आपको कोई क्वेरी है या फिर क्वेश्चन है तो आप directly talent at the rate N B C C India dot com के ऊपर आप मेल के थ्रू आप अपना प्रश्न रख सकते हैं। साथ में इसी किसी भी जो नेसेसरी जो डॉक्यूमेंट है वो आपका गलत होगा तो आपके ऊपर लीगल जो कमिटमेंट है वो एनबीसीसी के द्वारा, तो उस हिसाब से आपके ऊपर प्रोसीजर हो सकता है। और यहाँ पर लिखा हुआ है कि जो भी आगे की प्रोसीजर है वो एनबीसीसी की वेबसाइट के ऊपर दी जाएगी, तो इसीलिए वहाँ पर मैं डिस्क्रिप्शन में बॉक्स में मैं लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, वहाँ पे आप जाकर एनबीसीसी की जो भी अपडेट है वो आप प्राप्त कर सकते हैं। तो ये था हमारा आज का वीडियो। आई होप कि वीडियो तो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। इन्फॉर्मेटिव लग रहा है दोस्तों तो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर लीजिए, क्योंकि मैं ऐसे ही वीडियो जॉब के रिलेटेड में लाता रहूंगा। इसीलिए कहता हूं मैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकॉन भी प्रेस कर दीजिए, जिससे हमारे हर एक आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको अच्छे से मिल पाए। Thank you for watching this video guys, have a great day and have a nice day.